हिंदी कवि केदारनाथ सिंह जी का संक्षिप्त परिचय लेकर मैं अल्पना यहाँ उपस्थित हूँ। यह सामग्री सरल और संक्षिप्त रूप में प्रस्तुत की जा रही है और स्कूली छात्रों के लिए है। उनसे अनुरोध है कि जो बिंदु यहाँ दिए जा रहे हैं उन्हें विस्तार देते हुए परीक्षा में उत्तर लिखें। कवि केदारनाथ सिंह जी का जन्म 7 जुलाई 1934 को बलिया जिले के चेकिया गांव में हुआ था। इनकी मृत्यु इसी साल 19 मार्च को हुई, 19 मार्च 2018 को। काशी हिंदू विश्वविद्यालय से हिंदी में एमए किया और पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। गोरखपुर में हिंदी के प्राध्यापक रहे और उसके बाद दिल्ली आकर जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में हिंदी के प्रोफेसर रहे। इनकी रचनाएं अभी बिल्कुल अभी ज़मीन पक रही है, यहाँ से देखो, अकाल में सारस, उत्तर कबीर तथा अन्य कविताएं। इनके काव्य संग्रह में बाघ और आलोचनात्मक पुस्तक है कल्पना और छायावाद। निबंध संग्रह हैं मेरे समय के शब्द और कब्रिस्तान में पंचायत। विविध भारतीय भाषाओं का हिंदी में अनुदित काव्य संग्रह का नाम है ताना बाना। कवि की साहित्यिक विशेषताएं इस प्रकार हैं। मूलतः मानवीय संवेदनाओं के कवि माने जाते हैं। बिंब विधान पर अधिक बल है और कविताओं में विद्रोह का शांत और संयत स्वर देखने को मिलता है। संवेदना और विचार बोध दोनों इनकी रचनाओं में साथ साथ चलते हैं। उनकी कविताओं में रोजमर्रा के जीवन के अनुभव परिचित बिंबों में बदलते दिखाई देते हैं। इनकी भाषा शैली बहुत ही सहज भाषा और पारदर्शी भाषा में बिंबों का प्रयोग किया गया है। भाषा में बेलौसपन है और शिल्प में बातचीत की सहजता और अपनापन, जिसके कारण इनकी कविताओं को समझना आसान हो जाता है। और यहीं संक्षिप्त परिचय समाप्त होता है। धन्यवाद।